आज मैं आपको बताने वाला हूं importance of a school library. इस पर जो Article राइटिंग आता है छह नंबर के लिए आता है आपके English के पेपर में, 2024 Board Exam के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है और Class 10th का है। टॉपिक क्या है? The importance of a school library. इसको पूरा अच्छे से समझ लेना और हाँ, इसको पूरा English के साथ मैं बताने वाला हूँ, English विथ हिंदी, ठीक है। English में तो लिखा ही है, हिंदी में भी बताऊंगा। वीडियो को पूरा देखना, समझना। और हाँ भाई, छह नंबर एकदम आपके पक्के करवा के जाऊंगा, क्योंकि 4 मार्च को पेपर है और 4 मार्च को जाकर यही आप छाप आओगे, ठीक है। 4 मार्च को जाकर यही आप क्वेश्चन में जो आएगा यही पूरा कॉपी में ऐसा लिखाओगे। तो चलो देखते हैं the importance of school library. जो school library का महत्व, इसका मतलब क्या हुआ? school library होती है जो पुस्तकालय, लाइब्रेरी की मतलब होता है पुस्तकालय, तो पुस्तकालय का महत्व। अब देखो, books play an essential role in every person's life. किताबें हर व्यक्ति के जीवन में एक अहम भूमिका निभाती हैं। इसेंशियल मतलब अहम होता है, रोल मतलब भूमिका। तो जो किताबें होती हैं वह हर व्यक्ति की लाइफ में, हर व्यक्ति के जीवन में एक अहम भूमिका निभाती हैं। उसके बाद a library is a place where we find many exciting books like fairy tales, novels, poem, magazines, newspaper and many others. Library एक ऐसी जगह है, library is a place, library एक ऐसी जगह है वेयर, जहां पे हम पाते हैं बहुत सारे, बहुत सारे, ये फेरी टेल्स मतलब होता है परियों की कहानियां, ठीक है, परियों की कहानियां। नोवेल्स मतलब होता है उपन्यास, और पोयम, पोयम मतलब हो गया जो कविताएं होती हैं। मैगजीन्स, मैगजीन्स मतलब पत्रिकाएं। न्यूज़पेपर, न्यूज़पेपर मतलब आपका न्यूज़पेपर ही होता है जिसे हिंदी में समाचार पत्र बोलते हैं, जो आपके पास आता होगा अमर उजाला, दैनिक जागरण, ये सब, ठीक। तो ये हो गया कि एक लाइब्रेरी एक ऐसी जगह है, लाइब्रेरी जब प्लेस, लाइब्रेरी एक ऐसी जगह है जहां पे हम बहुत सारी बुक्स पाते हैं, और जैसे कि परियों वाली कहानियां वाली उपन्यास पाते हैं, कविताएं पाते हैं, मैगजीन्स, न्यूज़पेपर, ये सब। और देखो, एज स्टूडेंट, स्टूडेंट होने के नाते we learn a lot from the library. Student होने के नाते हम बहुत कुछ सीखते हैं लाइब्रेरी से। And we take home the books that we want, और we take home the books that we want, और हम उन किताबों को अपने घर पे ले जा सकते हैं और जिस किताबों को हम चाहते हैं। देखो लाइब्रेरी ऐसा होता है जहां पे आप जाकर अगर आपको कोई किताब अच्छी लग रही है तो उसको आप घर ले जाओ और उसको पढ़ो और लाके वहीं रिटर्न कर सकते हो। देखो आफ्टर रीडिंग, पढ़ने के बाद वी रिटर्न देम, हम उन्हें वापस कर देंगे। अब क्या होता है लाइब्रेरी में, आपको अगर कोई किताब पसंद है तो उस किताब को ले जाओ घर पे, पूरा पढ़ लो, जब पढ़ लो तो उसके बाद आओ लाइब्रेरी में रिटर्न कर दो। उसके बाद है my school library has a lovely collection of writing spanning the genres of crime fiction, poetry and novels. My school library, मेरे स्कूल का जो पुस्तकालय है, मेरे स्कूल का जो लाइब्रेरी है, has a lovely collection of writing. वहां पे जेम्स ऑफ क्राइम, देखो वहां पे क्राइम, क्राइम की मतलब जो अपराध होते हैं, अपराध की फिक्शन मतलब कथाएं, अपराध की कथाएं और ये कविताएं और उपन्यास वाली बहुत सारे कलेक्शंस हैं। मतलब इसका क्या हुआ कि मेरे स्कूल की लाइब्रेरी में बहुत सारे कलेक्शन है, कौन कौन से बुक का, तो ये जो है अपराध वाली कथाएं, क्राइम फिक्शन, अपराध वाली कथाएं, पोइट्री कविताएं, नोवेल्स उपन्यास वाली, ये सब बहुत सारे कलेक्शंस हैं। उसके बाद I love my school library as I can learn, मैं अपने स्कूल लाइब्रेरी को बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ और क्योंकि मैं वहाँ पर बहुत चीज़ें सीख सकता हूँ। About so many beautiful things from books, बहुत सारी ऐसी सुंदर सुंदर चीज़ें उस किताबों से मैं सीख सकता हूँ, इसलिए मैं अपने स्कूल की लाइब्रेरी को बेहद पसंद करता हूँ। फिर है एवरी वीक, हर सप्ताह, I eagerly wait for the library class to gain a new understanding of the world and enrich my knowledge and skill. I eagerly, eagerly मतलब होता है उस चीज के लिए बहुत ज्यादा उत्सुक रहना, मतलब इंतजार रहता है, बेसब्री। ईगरली मतलब होता है बेसब्री और वेट मतलब इंतजार। तो बे, मुझे बेसब्री से इंतजार रहता है अपने स्कूल लाइब्रेरी का, क्योंकि वहां से मैं क्या करता हूँ, अंडरस्टैंडिंग ऑफ द वर्ल्ड, इस देश दुनिया की अंडरस्टैंडिंग को समझता हूँ। मतलब अब वहां पे जो ज्ञान होता है, मैं क्या होता है, मैं दुनिया की नई नई जो चीजें होती हैं उनको समझता हूँ। और enrich my knowledge and skill, और मैं अपने नॉलेज को, अपने ज्ञान, स्किल मतलब कौशल, अपने ज्ञान और कौशल को बहुत ज्यादा नेक्स्ट लेवल ले जाता हूँ, आगे बढ़ाता हूँ। तो देखो दोस्तों ये है आपका यहाँ से यहाँ तक पूरा Article, इसको तैयार कर लेना, एकदम छोटे से फॉर्म में मैं आपको दिया हूँ, इसको अच्छे से तैयार कर लेना। और हाँ आपको बता दूं, कहीं भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो Instagram आईडी मेरी ये है Piyush Maurya 1001, आप इस पर मुझे मैसेज कर देना। कुछ भी अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो इस पर तुरंत से मुझे मैसेज कर देना, आपको मैं तुरंत से रिप्लाई दे दूंगा। बाकी हाँ एक चीज आपको बता दूं, 2024 Board Exam के लिए प्लेलिस्ट बनी हुई है, प्लेलिस्ट में जाकर हर सब्जेक्ट की वीडियो मिल जाएगी, वहां पर आप पूरा देख सकते हो। और ऐसे ही Article, मैं सभी Article आपको पढ़ाया हूं तो उसके भी जाकर आप जरूर से देख लेना।